जय हिंद सभी को। तो देखिए बच्चों, कुछ ऐसी जॉब होती हैं जिनका इंतजार बहुत दिनों से बच्चा कर रहा होता है और वही जॉब आपके लिए अभी निकल कर आई है। आप कहोगे सर ऐसा क्या है इस जॉब में? देखिए, कोई बच्चा अगर रेलवे की तैयारी कर रहा है या कोई स्टेट एग्जाम जैसे यूपी यूपी में कांस्टेबल हो गया या एसआई वगैरह की तैयारी कर रहा है, उस लेवल का बच्चा, उसके लिए ही ये जॉब बनी है, क्योंकि शायद वही सेम सिलेबस इस एग्जाम में भी आएगा, बट ये पोस्ट उस पोस्ट से बड़ी होने वाली है और समाज में थोड़ी और इज्जत दिलाएगी। देखिए, अगर आप मेहनत कर रहे हो, उतनी मेहनत में अगर आपको कोई बड़ी पोस्ट मिल जाती है, अच्छी जॉब मिल जाती है, तो क्या जा रहा है, और वही सेम सिलेबस और वही लेवल के साथ। तो देखिए, सबसे पहले आप कहोगे सर ऐसा कौन सा एग्जाम है, तो एग्जाम ने हमें आपका बिहार में एसएससी सीजीएल, बिहार में एसएससी सीजीएल तो बहुत प्यारी सी जॉब है, इसको ध्यान से सुनेंगे और हर एक बच्चा आगे सभी को बताएगा। अब आपको सर टोटल सीट कितनी है, तो इसके ऊपर पूरी बात करें। आपको सर पढ़ाई लिखाई क्वालिफिकेशन कितने चाहिए, मेरी तो दसवीं, कोई कहेगा बारहवीं और की है, कोई कहेगा जी मेरी तो ग्रेजुएशन हो गई है, कौन से वाले बच्चे करेंगे ऐसी जॉब, कब से भरे जाएंगे फॉर्म? भाई फॉर्म भरने की भी कोई डेट होगी, तो फॉर्म कब से भरे जाएंगे। साथ ही साथ एज लिमिट जो सबसे बड़ा मुद्दा है, तो मेरे भाई ध्यान रखना, ये एज लिमिट ही एक ऐसी चीज है जिससे जो भी ऐसा बच्चा जो ये आस छोड़ चुका है कि यार अब मेरा नहीं हो सकता, उम्र निकल गई, ऐसे वाले बच्चों के लिए मेरे भाई बहुत इंपॉर्टेंट है ये जॉब, क्योंकि इसमें एज लिमिट ऐसी है कि वो बच्चा जिसने आस छोड़ दिया, पढ़ा अच्छा होशियार बच्चा, उसे पता है मैं जॉब ले सकता हूँ, पर किसी ना किसी कारणवश उम्र निकल गई, क्योंकि देखिए एक तो कोरोना के कारण बहुत सारी कम जॉब आई है, तो इसमें एज लिमिट एक ऐसी लिमिट है कि आप हर मैक्सिमम बच्चे सभी इस फॉर्म को भर सकते हो। क्या रहेगा सिलेबस? अब सिलेबस शायद थोड़ा मोटा मोटा आपको पता लग गया होगा क्या रहेगा, बट आपको सारी चीजें बताते हैं। सबसे पहले सिलेबस की बात कर लेते हैं, जिससे आपकी सारी दिक्कतें खत्म हो जाएं कि क्या हम इस एग्जाम को दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे। तो देखिए मोटा मोटा अगर मैं बात करूं तो सिलेबस देखिए आ जाइए। तो सिलेबस में जैसा कि आपको यहाँ दिख ही रहा होगा, सिलेबस में क्या क्या दे रखा है मेरे भाई, जीएस, तो जीएस तो मेरे भाई सबको पता है पचास क्वेश्चन आएंगे। साथ ही साथ जीएस के अलावा मेरे भाई मैथ्स के भी आपके पचास क्वेश्चन आएंगे, मतलब जीएस और मैथ्स को मिला के। और उसके आगे अगर आएंगे तो मेरे भाई लॉजिकल रीजनिंग, मेंटल एबिलिटी के भी पचास क्वेश्चन, सभी 200 200 200 नंबर हो गए। 200 नंबर होने का मतलब फोर फाइव ट्वेंटी, यानी हर एक क्वेश्चन चार नंबर का। तो नेगेटिव मार्किंग है, बिल्कुल है, एक नंबर की नेगेटिव मार्किंग। मैक्सिमम टाइम एक बटे चार की नेगेटिव मार्किंग होती है। टाइम बहुत है, दो घंटे पंद्रह मिनट बहुत होता है। अगर आप देखोगे जो नॉर्मल सेंटर से एसएससी सीजीएल होता है वो वाला एग्जाम अगर आप देखोगे तो एक घंटे में मतलब कि सौ क्वेश्चन करने होते हैं, पर उसमें मैथ और रीजनिंग के बहुत क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन होते हैं। यहाँ अगर आप देखोगे तो टोटली आपको मतलब रीजनिंग बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेती, आप बहुत दो घंटा पंद्रह मिनट बहुत है, मतलब मुझे लगता है कि आप आराम से इस पेपर को कर सकते हो। और कोई भी बच्चा ऐसा है जो यूपीएससी तैयारी कर रहा था और उसका किसी कारणवश से रह गया है एक दो क्वेश्चनों से, उसके लिए ये जॉब बनी है। कोई सीजीएल का बच्चा है या सीएचएसएल का या सीएच एमटीएस वाला भी, वो भी इसके लिए मेरे भाई आराम से क्वालिफाई। कोई रेलवे का बच्चा भी है, क्योंकि सेम रेलवे और एनटीपीसी सीबीटी टू ग्रुप डी का सिलेबस वही है जो यहाँ पे मैथ आएगी, ठीक है। आगे चलते हैं मेरे भाई। अब मेरे भाई इसके बाद अच्छा एक चीज और, हाँ हमने bihar SSC CGL का एक कोर्स भी निकाल दिया प्यारा सा, सिर्फ सिक्स नाइनटी नाइन में, मतलब छह एक हजार रुपये वाले कोर्स को सिक्स नाइनटी नाइन में दे रहे हैं, ठीक है। कहाँ पे? TOPTAK पे आ जाइए। अब आपको sir exam name, exam name तो मेरा मैंने बता दिया भाई, ठीक है। उसके बाद टोटल सीट, मेरे टोटल सीट इतनी है, बट आपको सर सीट इतनी ज़्यादा नहीं है। मैं बता रहा हूँ जो हायर पोस्ट होती हैं वहाँ पे बहुत सारी सीट नहीं निकलती, बट यही सोचकर बच्चा ही कम सीट है, फॉर्म कम भरता है। और दूसरी चीज़ क्या होती है कि देखिए आपको सिर्फ एक सीट चाहिए। अब आप एक चीज सोचिए, आप इस फॉर्म को ये सोचकर नहीं भरोगे कि यहाँ पे कम सीट है, सेम सिलेबस है, आपको कोई एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाने, बस एक दिन निकालना होगा जिस दिन आपको एग्जाम देना है, और थोड़ा बहुत जो भी सिलेबस में चेंज होगा तो आपको जो भी पढ़ाया जाएगा उसमें आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। तो सेम सिलेबस के साथ आपका ये कोर्स है, तो फॉर्म भरने में आपको कुछ नहीं जाता है। बट मुद्दा क्या है, फॉर्म की फीस क्या है, कि क्या फीस भी तो वही मायने रखती है ना फॉर्म भरने से पहले। बट मैं चाहता हूं कि आप सभी फॉर्म भरें। फॉर्म भरने का कारण क्या होता है, आप ये समझिए जितना फॉर्म पे पैसा खर्च करोगे ना वो पहले महीने की जब भी जॉब लगेगी तनख्वाह से आ जाएगा वापस। कहीं पर भी किसी भी फील्ड का कोई फॉर्म निकलता है भरो, ठीक है। और मेरे भाई क्या चाहिए, सबसे पहले तो पढ़ाई लिखाई। कोई भैया ट्वेल्थ कर रखे वो सोच रहा हूँ मैं भी भर दूँ, तो ऐसा नहीं है। इसके अंदर आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए, ठीक है, आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए। <clears throat> अब इंपॉर्टेंट डेट मेरे भाई क्या है, इंपॉर्टेंट डेट मतलब कि कब से फॉर्म भरे जा रहे हैं, तो कल से चौदह तारीख से शुरू हुए थे, चौदह अप्रैल से, और पंद्रह मई तक ये फॉर्म भरे जाएंगे। उसके अलावा मेरे भाई अगर मैं बात करता हूँ फीस की, ये भी मेन मुद्दा है, तो थोड़ा इसको बड़ा कर लेते हैं। साफ दिख रहा है, नहीं दिख रहा है? इसमें साफ दिख रहा होगा, थोड़ा और बड़ा कर देते हैं। अगर मैं जनरल, ओबीसी और ईबीसी की बात करूं तो पाँच सौ चालीस रुपये फीस है। उसके अलावा एससी, एसटी, दिव्यांग और फीमेल इनकी एक सौ पैंतीस रुपये फीस है ना। ये पाँच सौ चालीस है मेरे भाई, ठीक है, और ये आपका नीचे दे रखा है एक सौ पैंतीस, ठीक है। Application fee will be submitted through online using debit card, credit card, UPI, net banking, ठीक है। चलिए नीचे आते हैं, क्या लिखा हुआ है, आगे आते हैं तो एज लिमिट। देखिए ये बहुत मेन मुद्दा है एज लिमिट। तो इन्होंने देखिए मोटे मोटे मतलब छोटे कम शब्दों में समझा रखा है। एज लिमिट मिनिमम है इक्कीस साल वाला बंदा ही भर सकता है। मैक्सिमम की बात करें तो सैंतीस साल तक बंदा भर सकता है। अब एज रिलैक्सेशन वगैरह तो देखिए मैक्सिमम एज कैटेगरी वाइज, अब कैटेगरी वाइज क्या है तो देखिए जनरल वालों की सैंतीस साल तक फॉर्म भर सकते हैं। इसीलिए मैंने कहा था कि देखिए कितना फायदा है कि सैंतीस साल तक का बच्चा, कोई बच्चा ऐसा बहुत पढ़ा लिखा है, अच्छा पढ़ा लिखा है, बट किसी कारणवश नहीं एग्जाम में पास हो पाया तो उसके पास मौका है। और जनरल वाली फीमेल की चालीस साल है, बट वहीं अगर बीसी, ईबीसी, मेल फीमेल चालीस साल है और एससी एसटी मेल फीमेल बयालीस साल, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर इन्हें छूट मिल रही है। देखिए ये वाली जो मेल और फीमेल दोनों की चालीस साल कर दिया है, ठीक है। अब इसके आगे आगे चलते हैं। अब आप कहोगे सर इसमें पोस्ट क्या क्या है ना, पोस्ट वाइज कितनी कितनी वैकेंसी है, तो देखिए पोस्ट नेम सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट, ठीक है, डिपार्टमेंट नेम क्या है, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट, और इसमें टोटल पोस्ट है तेरह सौ साठ। कितने मेरे भाई, तेरह सौ साठ दिख रही होंगी, ठीक है।
फिर planning assistant, planning and development department 125 post है। फिर मलेरिया इंस्पेक्टर, अब देखो मलेरिया इंस्पेक्टर बन गया भाई साहब, उसका भी एक अलग ही रूप रुतबा है आपका, आपको सोचो उसमें क्या कमाई है। उसके साथ आपकी जो एक तो पेमेंट आती है और एक और पेमेंट आती है, ठीक है। तो हेल्थ डिपार्टमेंट सेवेंटी फोर पर, दूसरे पेमेंट पे कभी ध्यान मत देना, जो आ रही है उस पर भी दोगे तो इज्जत तो है, इज्जत ही सबसे बड़ी चीज है। Data entry operator grade C, finance department दो पोस्ट, और इसके अलावा auditor office of registrar cooperative society 256, और इसी तरह से यहाँ पे 370 मेरे भाई ऑडिटर की। और इस वाली जॉब का जो सबसे बेहतरीन वो होता है कंसेप्ट, वो क्या होता है, मंडे टू फ्राइडे ही जॉब होती है ये, यानी सैटरडे संडे छुट्टी। भाई साहब फ्राइडे को शाम को आपने क्या करा, दोपहर में एक दो मैक्सिमम गवर्नमेंट जॉब में एक डेढ़ बजे लंच करते हैं, वही छुट्टी मान लेते हैं। बट अब थोड़ी सी मेरे भाई सख्ती होने लगी है तो कोई दिक्कत नहीं है, फ्राइडे को एक बजे तक लंच करा, ठीक है, दो ढाई बजे तीन बजे तक की कोई मतलब कोई फ्लाइट व्लाइट लिया, कुछ लिया, अपने गर्लफ्रेंड वाइफ किसी या भाई बंधु के साथ निकल के कहीं घूमने, अगले दिन आ रहे हो सीधा सीधा संडे को रात में आ रहे हो, सुबह फिर मंडे को ऑफिस, दो ढाई दिन की बहुत है छुट्टी नहीं, और क्या चाहिए। इसके अलावा मेरे भाई जनरल वाइज कैटेगरी वाइज कितनी कितनी है, तो मेरे जनरल की मेरे भाई आठ सौ अस्सी है, थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, लीजिए आ जाइए। अगर आप देखो तो जनरल की कितनी है मेरे भाई सीट 880 है, ईडब्ल्यूएस वालों की 207, बीसी वालों की 294, ईबीसी वालों की 448, एससी वालों की 342, एसटी वालों की 07 और बीसी फीमेल इकहत्तर, ठीक है। उसके अलावा मेरे भाई how to fill BSSC graduate level recruitment online form 2022, ठीक है। तो तो देखिए आप नॉर्मल अगर सर्च करो bihar SSC CGL तो आपको लिंक आ जाए नीचे, क्लिक करना, फॉर्म जैसे नॉर्मल सारे भरते हैं ऐसे ये भरा जाएगा, कोई इसमें बड़ी महाभारत नहीं है। फॉर्म इतने सारे आप भर चुके हो कि आप सभी फॉर्म भर सकते हो। अब आपका मुद्दा क्या बनता है कि सबसे पहले सर तैयारी कब से शुरू करें, तो भैया तैयारी आज से ही शुरू कर दो। अभी आप TOPTAK ऐप पर जाओ और वहां पर एक कोर्स होगा bihar SSC CGL के नाम से, उसको ले लेना, उसको पढ़ लेना, बस उससे ज्यादा आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा। और रोज रात नौ बजे TOPTAK के यूट्यूब चैनल पर मुझसे पढ़ते रहना, इसी यूट्यूब पर। इसीलिए इसी को लाइक कर दो वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और शेयर जरूर कर दीजिए वीडियो को। जय हिंद जय भारत, फिर मिलते हैं आज रात नौ बजे। लव यू सभी को।